नमस्कार आज हम बात करने वाले हैं सेल्फ बैलेंसिंग एलक्टानिक स्कूटर के बारे में इस स्कूटर की खासियत यह है कि यहां अपना बैलेंस खुद बनाता है और आपको पाउंट टिकाने की जरूरत भी नहीं पड़ती यानि कि ऐसे लोग जिने दो पाहिया वहां चलाते समय बैलेंस बिगणने का डर रहता है उनके लिए यह एलक्टानिक स्कूटर बेहत खास होने वाली है दोस्तों तो इसका नाम है लाइगर लाइगर की दो मॉडल है लाइगर यक्स और लाइगर यक्स प्लस देखो भया खास बात इसमें यह है कि यह भारत की नहीं बलकि पूरी दुनिया के पहला सेल्फ बैलेंसिंग एलक्टानिक स्कूटर है तरसल इसमें खास बात यह है कि इन स्कूटर में आपको आटो बैलेंसिंग टेकनलोजी का इस्तेमाल किया गया है जो स्कूटर को कम स्पीट पर गिरने नहीं देगा अब आईए हम बात कर लेते हैं कि कैसे काम करता है यह फिचर्स भया कमपनी का कहना है कि इस स्कूटर में artificial intelligence यानी AI का इस्तेमाल किया गया है इस्कूटर को sensor के जरिये यह data मिलता है कि वह किसी सिती में है और कैसे इसे संतुलिद बनाया जाए इस फिचर्स का फायदा यह है कि आपको भारी traffic में भी पाओं को जमीन पर टिकाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी अब आए हम बात कर लेते हैं कि यह features कितने speed तक काम करती है अगर हम स्कूटर की सवारी कर रहे हैं तो हमको slow motion पे ही पैर रखने की जरूरत पड़ती है किसी भी two wheeler को balance करने की जरूरत तब पड़ती है जब वह कम speed पर हो इसी बात का ध्यान रखते हुए company ने low speed पर ही इस features को activate करने की सुब्दा दी है यह features 5-7 km प्रती घंटा तक की speed पर काम करेगा आप चाहें तो इस features को खुद deactivate भी कर सकते हैं अब आईए हम बात कर लेते हैं full charge में कितने km तक की wrench देती है लाइगर electronic scooter इन scooter में lithium ion battery pack दिया गया है जहां लाइगर यक्स से scooter 65 km पर हावर्स की top speed और 60 km की wrench आफर करता है वहीं लाइगर यक्स प्लस में 100 km की wrench मिलती है लाइगर यक्स की बैटरी 3 घंटे से कम समय में full charge हो जाती है अब आईए हम बात कर लेते हैं self balancing electronic scooter के features के बारे में self balancing legger electronic scooter आधुनिक features और तकनिकी के साथ retro style के साथ आता है scooter की overall styling classic Vespa और यमा फसीनों से काफी हद तक मिलती नजर आती है scooter के front में front apron पर लगे delta के आकार के LED headlight को fit किया गया है LED daytime running light भी दी गई है गोल आकार के LED turn indicators front cowl पर लगे हैं electric scooter एक all digital instrument console दिया गया है एक LED tell light भी दिया गया है telescopic front suspension भी दिया गया है चोड़ी sit allow wheel आधी के साथ आता है braking system के लिए scooter के front में disc brake और rear में drum brake भी दिया गया है और भी बहुत सारे छोटे छोटे फीचर्स भी दिये गये हैं तो भी या फ़र्ष्ट आटो mobile balancing electronic scooter कैसी लगी जो खड़ा करने के लिए नहीं stand की कोई जरूरत खुद बना लेता है अपना balance को आता है के चक्वा है को आता है